मित्रो नमस्कार, मैं पंडिललाल बहुटिस केंधर यूट्व चैनल के माध्यम से आफ शौही मित्रों का हार्थिक स्वागत करता हूं मित्रों आज की हमारे शुकला जोतिस केंधर यूट्व चैनल का जोतिस का भिसे है खिचडी आपके जीवन को कर सकती है धन से और शुकों से परिपूर्ण जैसा की मित्रो मैंने आज आप सभी को शुकला जोतिस केंद यूटूब चैनल के माध्यम से खिचडी के लाभ और उसके खाने से सम्बंदित आपको जोतिस सम्बंदित बिचार और टोटका बताने जा रहा हूँ जैसा की खिचडी कहते हैं सरीर के और पेट के लिए एक उत्तम माध्यम है अर्थात जब किसी प्रकार की पेट में अपच्छ हो या किसी प्रकार की परेशानी हो तो कहते हैं की खिचडी का करके उस समय जो होता है स्रेष्ट होता है लेकिन आप सभी लोग क्या जानते हैं कि किछडी काने का महत जीवन के सुख से भी और जीवन की सुख सम्रद्धी से भी जुड़ा हुआ है जैसा कि एक चीज हमारे समाज में हमारे पूरवजों के द्वारा या हमारे सास्त्रों में कहा गया है कि सूर्यास्त के बाद भूल करकी भी चावल नहीं खाना चाहिए सूर्यास्त के बाद चावल नहीं खाना चाहिए क्यों कि इसके कारण लक्षमी जी का अपमान होता है और घर की लक्षमी रूठ जाती है इसलिए घर में चावल रात्री के समय नहीं खाना चाहिए और विसेज जैसा कि मैंने आप सभी लोगों को खिचडी के बिसे के बारे में बताने जा रहा हूँ उसकी महिमा के बारे में तो आप लोग सुनिए कि खिचडी का महत तो क्या है हमारे जीवन में हमारे सुखों से और हमारी धनलक्षमी से खिचडी के बिसे में एक कथन एक सास्त्र और रिशी मुनी महात्माओं और परभचन करताओं के द्वारा एक तथ ही ये है कि खिचडी को अगर प्रतेक मंगलवार और जो खिचडी होनी चाहिए वो उड़्द की अर्थात हरी मुंगी साबुद जिसको बोलते हरे उड़्द की खिचडी बनाएं हरे करके लेकिन उस खिचडी में ये जरूर ध्यान रखें कि घी अवस्य डाल कर खाएं जहें बूंद भर घी डाले लेकिन घी डाल करके उस खिचडी का सेवन करें और घर में पहले भगवान को भोग लगा करके प्रशास शुरूप थोड़ा थोड़ा खिचडी स्रधानुसार प्रतेक मंगलवार को परिवार को सामोहिक रूप से खाने से घर में धन यस कीर्थी लक्षमी की ब्रध्धी होती है ये कार्य नित्य प्रतेक मंगलवार को करें और इसी के बिशे में एक तथिया भी है कि अगर प्रतेक मास में बीरवार को खिचडी खाना प्रारंब कर दे और नियम बना कर खाना प्रारम करें तो घर में दरिदता, परिशानियों और कष्टों का सामना करगा। हर्थात, ये जोतिस तथा आपने पूरबजों, रिशी मुनी महात्माओं के द्वारा ये कथन और ये उपियों की बात आप सभी लोगों के सामने मैंने शुकला जोतिस के अंद यूटूब चैनल के माध्यम से प्रस्तुत किया। मेरे द्वारा बताया गया ये उपाय और जोतिस सम्मंदित बिचार टोटका कैसा लगा, आप हमारे कमेंड बोक्स वेपनी राया वस्ते दें। हमारे सुकला जोतिस के अंद यूटूब चैनल को नीचे देगे बटन को लाल, बटन को शब्सक्राइब कर, हमारे साथ जुड़कर जोतिस सम्मंदित आने वाले नएने विचारों की जानकारी लेते रहें। मित्रो आज का विसे ही समापत होता है, मित्रो नमस्कार।